नमस्कार, इस वीडियो के अंदर हम लोग IGNOU MHD कोर्स के पेपर कोड MHD6 के एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे। टॉपिक है समकालीन कविता की प्रमुख प्रवृत्तियां या विशेषताएं और samkaleen kavita aur rajneetik paridrishya, यानी कि समकालीन कविता के समय राजनीतिक स्थितियां क्या थी और समकालीन कविता की क्या विशेषताएं हैं, इस पर चर्चा करने जा रहे हैं। हो सकता है कि यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में बन जाए, क्योंकि पिछले पांच प्रश्न पत्रों में दो बार समकालीन कविता की प्रवृत्तियां पूछा है, दो बार नहीं तीन बार पूछा है, समकालीन कविता की प्रवृत्तियां तीन बार पूछा है और उसके बाद समकालीन कविता की शिल्पगत विशेषताएं पूछा है और samkaleen kavita aur rajneetik paridrishya पर प्रश्न बना है पिछले प्रश्न पत्रों में। तो यहाँ पे हम समकालीन कविता की प्रमुख प्रवृत्तियां और राजनैतिक परिदृश्य देखेंगे और उसके बाद अगर समय बचता है तो हम लोग शिल्पगत वैशिष्ट्य पर, विशेषताओं पर भी चर्चा करेंगे, अन्यथा आप एक बार परीक्षा देने से पहले उसको भी पढ़ के जाइएगा। चलिए बढ़ते हैं। सबसे पहले समकालीन कविता और राजनैतिक परिदृश्य, कैसा परिदृश्य था और उसमें राज-, समकालीन कविता का क्या रोल रहा। समकालीन कविता अपने गहरे अर्थ में राजनीतिक कविता है, यानी कि समकालीन कविता एक तरीके से राजनीतिक कविता का दूसरा रूप है, ऐसा हम कह सकते हैं। कविता के साथ राजनीति का रिश्ता पुराना है, लेकिन कविता के इस दौर में राजनीति केंद्रीय स्थिति पा जाती है, यानी कि समकालीन कविता के समय आकर हम देखते हैं कि केंद्र में कौन हो जाता है, राजनीति हो जाती है। केंद्रीय स्थिति पाकर राजनीति अपने क्रूर अमानवीय रूपों में जीवन के हर क्षेत्र में सक्रिय हुई, यहाँ तक कि धर्म तक को राजनीति ने भ्रष्ट करने से नहीं छोड़ा। आपातकाल की राजनीति ने जनता को तबाह कर दिया और इंदिरा गांधी के युग की घटना पर नागार्जुन तथा भवानी प्रसाद मिश्र जैसे पुराने कवियों ने डट कर लिखा। नागार्जुन इस पर अपनी कई कविताएं लिखते हैं, जैसे एक कविता हम देखते हैं कि हरिजन गिरिजन नंगे भूखे हम तो डोले वन में, खुद तुम रेशम साड़ी डांटे उड़ती फिरो गगन में, महंगाई की शूर्पणखा को ऐसे पाल रही हो, शासन का गोबर जनता के सिर पर डाल रही हो। ये पंक्तियां मिलती हैं। और इसी तरीके से उनकी दूसरी पंक्तियां भी हैं कि खड़ी हो गई चाप कर कंकालों की हूँ, नभ में विपुल विराट सी शासन की बंदूक। तो निरंतर बढ़ती महंगाई ने गरीबी, भूखमरी से आम आदमी के आत्मनिर्वासन की प्रक्रिया को तेज कर दिया। जातिवाद, सांप्रदायिकता, झगड़े राजनीति में अपराधीकरण का वर्चस्व, धर्म में राजनीतिकरण से पूरा देश तबाही की ओर बढ़ा और ये प्रक्रिया आज भी चल रही है। गांधी का स्वदेशी आंदोलन अमेरिकी कर्ज पर चलने वाली सरकारों ने निगल लिया और देश एक नए ढंग की पराधीनता में पुनः फंसने लगा। यानी कि अभी हम आजाद होके आए थे और पुनः जो है उसी तरफ फिर अग्रसर हो गए थे। नकलची, उधार भोगी, उपभोक्तावादी संस्कृति ने सभी मूल्यों को चौपट कर दिया और क्रांति के नाम पर यौन क्रांति को बढ़ावा मिला। नैतिक रूप से पतित व्यवस्था को सत्ता में रहने का साधन मिल गया। स्वाधीनता प्राप्ति के बाद, यानी कि आज़ादी के बाद पैदा हुई पीढ़ी ने चार पांच चुनाव के माहौल को देखा और अनुभव किया कि सिद्धांत ही राजनीति उसका और उसके समाज का संहार कर रही है। फलता इस पीढ़ी के पल पल कठिन संघर्षों में तीव्रता आई। सौमित्र मोहन अपनी कविता लुकमान अली में लिखते हैं, जिसमें वे जनता का दर्द बयां करते हुए कहते हैं कि देखिए किस प्रकार की पंक्तियां हैं, इसको आप उदाहरण में दे सकते हैं अगर याद कर पाएँ तो। लुकमान अली के लिए स्वतंत्रता उसके कद से केवल तीन इंच बड़ी है। वह बुनियाद की जगह तिरंगा पहनकर कलाबाजियां खाता है। वह बनियान की तरह तिरंगा पहनकर कलाबाजियां खाता है। वह चाहता है कि पांचवें आम चुनाव में बौनों का प्रतिनिधित्व करे, उन्हें टाफियां बांटे। अब देखिए पंक्तियां किस प्रकार की हैं, इसमें कोई राइम नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन बात बड़ी गहरी कही गई है। पंचवर्षीय योजनाएं, हरित क्रांति, गरीबी हटाओ, जनसंख्या नियंत्रण की योजनाएं, मानवाधिकार और जन विकास की सभी योजनाएं, ये सब कोरी मायावी और छल साबित हुई। समकालीन कविता के कवि मलयज ने ठीक ही कहा है कि इस युग के सिद्धांतहीन राजनीति के इस अनुभव की नेहरू युग की राजनीति से तुलना कीजिए। नेहरू युग की राजनीति भारत की खोज के आधार पर आशावाद से ग्रस्त एक ऐसी राजनीति थी जिसके पैर यथार्थ पर कम, स्वर्णिम मानव भविष्य के स्वप्न पर अधिक टिके थे। ऐसी आदर्शवादी राजनीति का अंत यदि मोह भंग में हो तो कोई आश्चर्य नहीं। यानी कि जो हम स्वप्न देख रहे थे उसका अंत यही होना था कि लोगों को मोह भंग ही होगा एक दिन। नेहरू युग का साहित्य इसी शानदार मोह भंग का साहित्य है। इसके विपरीत नेहरू युग के बाद की राजनीति आम आदमी की राजनीति है। छात्र असंतोष, घेराव और दल बदल में आम आदमी की ही नस बजती है। जिस राजनीति के अंतर्गत न्यूनतम कार्यक्रम का झंडा पार्टी सिद्धांतों के चिथड़े को सिलकर बनाया गया हो, वहां मोह भंग की कोई गुंजाइश रह ही नहीं जाती। आम आदमी की राजनीतिक स्थिति के इस कटु स्वीकार से ही शुरू होती है। और इन दिनों का साहित्य बुनियादी तौर पर इस स्थिति के इस कटु स्वीकार को, उससे उत्पन्न प्रतिक्रियाओं का साहित्य रहा है। और यह भटकाव इतना बढ़ा कि एक पूरी पीढ़ी भ्रांतियों में फंसकर रह गई। यानी कि जो इस मोह भंग का भटकाव था इतना बढ़ गया कि संपूर्ण पीढ़ी इसी भ्रांतियों में फंसी रह गई। पूरी पीढ़ी में एक ऐसा अकेलापन, आत्मनिर्वासन पनपा कि वह सोचने समझने में लाचार हो गई। विजय देव नारायण शाही के शब्दों में कहें तो हमारे हाथों में टूटी हुई तलवारों की मूठें रह गई, जिनसे हम युद्ध तो क्या कर सकते थे, अपनी ट्रेजेडी का मातम ही मना सकते थे। मुक्तिबोध ने अपनी कविता ब्रह्म राक्षस में इसी स्थिति का बिंब प्रस्तुत किया है कि पिस गया वह भीतरी और बाहरी दो कठिन पाटों के बीच, ऐसी ट्रेजेडी है नीच। और संत्रास एक ही जीवन चक्की के दो पार्ट हैं। इसी चक्की ने पूरी पीढ़ी को पीस डाला। और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के नाम पर जो पनप रहा था वह था फासिस्टवाद। जीवन को हर स्तर पर झूठ, पाखंड, छल कपट, चरित्रहीनता, भ्रष्टाचार से पाट दिया गया। समकालीन कविता सर्जनात्मक स्तर पर इस पूरे परिवेश से साक्षात्कार की कविता है। रघुवीर सहाय ने इसी स्थिति की पीड़ा को भर कर लिखा है कि उनकी कविता है आत्महत्या के विरुद्ध, उसी में इन्होंने लिखा है कि 20 वर्ष खो गए भर में उपदेश में, एक पीढ़ी जन्मी पली पुसी कलेश में, बेगानी हो गई अपने ही देश में। तो इस प्रकार की राजनीतिक स्थिति उभर कर सामने आती है। इसके बाद इसकी प्रवृत्तियों पर चर्चा करते हैं तो समकालीन काव्य सृजन की मूल प्रवृत्तियां या विशेषताएं, इस पर चर्चा करते हैं। तो समकालीन काव्य सृजन की मूल प्रवृत्तियों या विशेषताओं का वस्तुवादी विवेचन और मूल्यांकन का समग्र रूप से निर्धारण संभव नहीं है। और क्यों संभव नहीं है? क्योंकि इसका प्रमुख कारण तो यह है कि यह सृजन अभी भी अपनी तरह से नई पुरानी पीढ़ियों के बीच तथा पूरी ताकत से सृजन धाराओं के रूप में प्रवाहित है, कि अभी भी इस तरीके का सृजन हो रहा है। समकालीन कविता में सृजन का उजाड़वाद, परंपरा की नासमझी, अराजक यौन क्रांति, चीख, गुस्सा, झल्लाहट के सिवा कोई गंभीर समस्या या जीवन दर्शन नहीं दिखाई देता। इसमें अधिकांश पुराने आचार्य तो ऐसे हैं, यानी कि जो समकालीन कविता को देखने वाले पुराने लोग हैं, वे समकालीन कविता को पढ़ते भी नहीं और केवल उसका खंडन करते रहते हैं। एक नए कवि ने कहा है कि जो है थोड़ा सा ऊँघ कर कह देते हैं सूंघ कर, यानी कि उसकी गहराई में नहीं जानते जाते। कोरी तुकबंदी थी, कविता क्या खाक थी। और इसी तरीके से समकालीन कविता की कुछ प्रवृत्तियों की चर्चा करें, जैसे समकालीन कविता के प्रायः सभी महत्वपूर्ण कवियों ने समय समाज की चुनौतियों से उपजी बौद्धिक चिंताओं का सृजनशीलता से सीधा रिश्ता कायम किया। समकालीन कविता की अंतर्वस्तु अत्यंत व्यापक है, इतनी व्यापक है कि पूरे देश की जनता के दुखते अनुभव इस सृजन में व्याप्त है। देश की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, नैतिक, धार्मिक सभी समस्याओं को इन रचनाकारों ने निर्भय भाव से अभिव्यक्त किया, अपनी कविताओं में कहा। लोकतंत्र का भीतरी खोखलापन, कांग्रेसी समाजवाद का ढोंग और आत्मनिर्वासन, अमानवीकरण, भाषा नीति के साथ दगा, हरित क्रांति की असफलता, आपातकाल की क्रूरता और पागलपन, लोकनायक जयशंकर जयप्रकाश नारायण की लोक क्रांति, अमेरिकी भीख पर बढ़ती निर्भरता, यानी कि हम लोग उस समय अमेरिका से अनाज मंगाते थे, हमारे पास खाने तक का रा, राशन नहीं होता था, तो वो सब संतरास यहाँ पर इस युग की कविता में, समकालीन कविता में व्यक्त हुआ है। समकालीन कविता का कथ्य जन संघर्ष की चेतना को अनेक रूपों स्तरों से सीधे सीधे अभिव्यक्त देता है। प्रगतिवाद, नई कविता के कवियों की व्यवस्था, विरोध की प्रवृत्ति इस कविता में विद्रोह, विक्षोभ का रूप धारण कर लेती है। सन 1960 के बाद की महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार, अवसरवादिता, चरित्रहीनता, आपातकाल की बर्बरता नागार्जुन से लेकर धूमिल तक को गुस्से से भर देते हैं। समकालीन काव्यानुभूति और काव्यानुभव में एक ऐसे यथार्थ का नया संसार जन्म लेता है जिसमें चारों ओर लड़ाई है, शब्द युद्ध में बदल गए हैं और यानी कि ये एक प्रकार का शब्द युद्ध चल पड़ा जो हथियारों से ना होकर शब्दों से होता था। विजय देव नारायण शाही ने साखी कविता संग्रह की एक कविता सत की परीक्षा में लिखा है, साधो आज मेरे सत की परीक्षा है, बीच में आग जल रही है, उस पर बहुत बड़ा कड़ाहा रखा है, कड़ाहा में तेल उबल रहा है, उस कड़ाह में मुझे सबके सामने हाथ डालना है, साधो आज मेरे सत की परीक्षा है।
नई कविता मोह भंग की कविता है, पर समकालीन कविता मोह भंग की कविता नहीं है। वह आत्मचित्कार और व्यक्ति के मोह भंग का साहित्य है। यानी कि जो नई कविता है वो मोह भंग है, लेकिन जो समकालीन कविता है वो व्यक्ति का मोह भंग है। और एक कवि ने लिखा है कि नेहरू युग का साहित्य इसी शानदार मोहभंग का साहित्य है। इसके विपरीत नेहरू युग के बाद की राजनीति आम आदमी की राजनीति है। कविता और राजनीति का घनिष्ठ रिश्ता समकालीन कविता में काफी गर्म है। इतना गर्म कि पिछले तीन दशकों से कविता और राजनीति के संबंध की चर्चा रही है। आलोचकों और कवियों ने इस विषय पर जमकर लेख लिखे और कविताएं कही। धूमिल की पटकथा या सौमित्र की मोहन, सौमित्र मोहन की लुकमान अली जैसी कविताएं अपने पूरे अर्थ संदर्भ में राजनीतिक कविता है। धूमिल समाजवाद को भी यथार्थ के रूप में इस्तेमाल करने वाले कवि हैं और उसे व्यंग के रूप में व्यक्त करते हैं। और किस प्रकार व्यक्त व्यक्त करते हैं उसको कुछ पंक्तियों के माध्यम से देखा जाए तो वे सब के सब तिजोरियों के दुभाषिए हैं। वे वकील हैं, वैज्ञानिक हैं, अध्यापक हैं, नेता हैं, दार्शनिक हैं, लेखक हैं, कवि हैं, कलाकार हैं, यानी कि कानून की भाषा में बोलता हुआ अपराधियों का एक संयुक्त परिवार है। समकालीन कविता के दौर में अनगिनत राजनीतिक कविताएं लिखी गई और इस कविता की एक प्रवृत्ति का रूप कही जा सकती है, यानी कि ये भी एक इस कविता की एक प्रवृत्ति कही जा सकती है कि इसमें अनगिनत राजनीतिक कविताएं रची गई। यह भी एक समकालीन कविता की एक प्रवृत्ति है। इस समकालीन कविता में विद्रोह, विरोध, आक्रोश, क्रांति को प्रमुख स्थान मिला और यह इन्हीं विषयों पर टिकी हुई कविता है। सभी कवि मानसिक और भावनात्मक यथार्थ को वस्तुगत यथार्थ के रूप में देखने का प्रयत्न करते हैं। विचारधारा के स्तर पर निराशावाद, व्यक्तिवाद, अस्तित्ववाद को यह कवि कर्म स्वीकार नहीं करता। मध्य वर्ग की खिन्नता, अवसाद की अभिव्यक्ति में पूंजीवाद का भंडाफोड़, गाथा प्रसंगों, नाटकीय दृश्य लेखों, वक्तव्यों, प्रश्नानुकूल संवादों और सपाट बयानियों से भरे ब्यौरों में भी एक ऐसी काव्यात्मकता का आलोक भरा है जो जनता के अपराजित संघर्ष का सूचक है।
और चंद्रकांत देवताले, रोशनी के मैदान की तरफ, अरुण कमल की उर्वर प्रदेश जैसी अनेक कविताएं जो जन विश्वास से भरी हुई हैं। और इस अर्थ में ये कविताएं आम जनमानस से एक संपूर्ण लगाव प्रस्तुत करती हैं। उर्वर प्रदेश की कुछ पंक्तियां देखें तो मैं जब लौटा तो देखा पोटली में बंधे हुए बूढ़ों ने फेंके हैं अंकुर, यानी कि ये एक प्रकार का आशावाद है। और समकालीन कविता के सभी प्रतिबद्ध कवियों ने जन पक्षधरता के साथ जीवन विश्वास की कविता लिखी। समकालीन कविता जीवन के आत्मविस्तार, जीवन के विवेक और इसके खुलेपन को स्वीकार किया। इस दृष्टि से इस रचना यात्रा में निराला बोलते हैं, उगता हुआ सूर्य, गीत गाते बच्चे, तूस की आग, खिले कमल, किरण दल इस सृजन में बहुत मिलते हैं। और इस संदर्भ में विजय देव नारायण शाही की साखी से प्रार्थना गुरु कबीर दास के लिए एक कविता है कि परम गुरु दो तो वैसी विनम्रता दो कि अंतहीन सहानुभूति की वाणी बोल सकूं और यह अंतहीन सहानुभूति पाखंड ना लगे। तो यहाँ यह बात दिलचस्प है और देखने लायक है कि समकालीन कविता में नए पुराने दोनों तरह के कवियों के मन में कबीर के प्रति असीम आस्था का भाव है। कबीर से प्रेरणा ग्रहण करने का अर्थ सामाजिक विकृतियों, भ्रष्टाचार के नायकों को ललकारने का साहस है। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर समकालीन कविता की प्रवृत्तियां देखी और इसका राजनीतिक परिदृश्य देखा। इसके बाद आशा करता हूँ कि आप लोगों ने ठीक ठाक तैयारी कर ली होगी। पहले से जो वीडियोज अवेलेबल थे उसको आप लोगों ने देखा होगा और ठीक ठाक तैयारी आपकी हो गई होगी। जाइए कल का पेपर दीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो के अंदर। धन्यवाद। और संतरास।